लो एवरीवन वेलकम टू चानाकाइस अकाडमी पतना 69 विप्यसी पीटी क्रैस कोर्स सेशन हमारा यह अभ्यूदेश री जिसमें हम आरम से अंत्य तक आप सब भी के साथ बने हुए हैं इस सेशन में अगेन मैं हिस्ट्री के एंसेंट हिस्ट्री का एक बहुत ही इंपोर्ट टॉपिक गुप्ता डाइनेस्टी के बारे में चर्चा करेंगे और इसमें हम जानेंगे कि उसका कैसा एक्सपेंशन था इंपायर का पॉलिटिकल सेचुएशन क्या था क्या सोचल एकॉनमिक कंडिशन था और कैसे इसका फाउंडेशन हुआ और यह क्यों गोल्डेन एरा 候ус आइंड़ंड कैसे मं यह अब हम बात करते सबसे फर्स्ट करते हैं गुप्ता इंपायर के स्टेविस्मेंट की बात करें हर मस भीर गुक्ता डाइनस्टी develops यह उसके यो फॉंड़र हे वह स्रिक्डोप JONठी है गुप्ता इंपायर अब बात करते गुपता इंपायर के स्ट्रिच की एक्रोस नॉर्दन एंड सेंटरल पार्ट ऑफ सॉधर्न इंडिया बेट्विन थ्री हंडेट ट्वंटी से फाइव हंडेट फिप्टी की बीच में इसका काफी ज्यादा एक्सपेंशन देखने को मिला था आप देख सकते इस मैप में जो पर गुपता डैनेश्टी है उसका इक्सपेंशन है कहां से प्लवCH 的यां यूऩं गॉपता से ल करते हैं उनका जो लीटा रहता है उनका ईस घतवच्वच्ट होता है, that is the son of Is Chandr Gupt Maurya, Sorry, Chandr Gupt I. Founder who is Shri Gupt, Founder of the Gupta dynasty and After that Ghatwoj got and successor of Ghatwoj got Khach is Chandr Gupt I, the 1st independent King of Gupta dynasty. Chandr Gupt I co, Gupta dynasty का 1st independent King भी कहा जाटा है, it is said that Empire of Chandr Gupt I may have included the area of modern Bhihar and part of पुत्तरप्रदेश एंड प्रेंगॉल जैसा कि हमने मैप में भी देखा कि जो चंद्रगुप्त वन के टाइम में जो गुपता डैनिस्टी का जो एक्सपेंशन था वह नौर्थ इस्ट में भी और प्रॉक्स कह सकते हैं कि आसाम तक वह इस्प्रेड किया हुआ था अब आप्टर बात करें चंद्रगुप्त सखेसर आते हैं समुध्रुप्त को नेपोलियन ओफ इंडिया भी कहा जाता है ऐसा कहा जाता है कि गुपता डैनिस्टी का यह है कैसा किंग है जो कभी भी किसी वाड में हारा ही नहीं that's why he said Napoleon of India का इससे संग्या दिया जाता है it is generally believed that during his time गुपता इंपायर इस्पैंड फ्रॉम हिमालिया इन नौर्थ to the mouth of Krishna and Godabari river in south from Balak in Afghanistan in west to the Brahmaputra river in the east अब समुद्र गुपत के time में भी जो area of expansion था गुपता डायनेस्टी का आप देख सकते हैं उस map में भी हमने देखा था कि वेस्ट में आप कहा सकते हैं कि Afghanistan का border तक था इस्ट में भी वह ब्रंपुत्रा river तक और south में Krishna Godabari का जो river है कांचिपुडम का जो जोन है वहां तक यह spread किया हुआ था इसका सबसे बेसिक अगर कारण बताए कि समद्रुपत इतना क्यों powerful हुआ तो राज धर्म के doctrine को बहुत ही follow करता था मतलब जो एक discipline होना चाहिए king का उसे वह बहुत ही maintain करके रखता था और जो काटिलिया के आर्थ शास्त्र को काफी ज्यादा फॉलो करता था इसके टाइम में एरिया जो था जो गुप्दा इंपायर का वह काफी expand किया और इसे संग्या दिया गया कि इसे नियापोलियन ओफ इंडिया के रुप में भी जाना गया राम गुप्त काफी घुकात घुप्त पां देखने को नहीं मिलता है राम गुप्त के बारे में आपको देखने को मिलेगा देवी चंद्र गुप्तम जो प्ले है उसमें आपको राम गुप्त के बारे में जनकारी मिलती है तो राम गुप्त की जो वाइप थी धुरुबा देवी धुरुबा देवी राम गुप्त जो है साका जो भी उसके एनमी रहते हैं गुप्ता डैनिस्टी के जो एनमी रहते हैं साका राम गुप्त क्या करता है अपनी वाइफ दुरुबा देवी को डिया जाता है dethrone किया जाता है मतलब जो इंपायर का गुप्ता इंपायर के किंग का जो थ्रोन है उससे हटा दिया जाता है and this चंद्रगुप्त 2 married to धुर्वा देवी actually में क्या होता है कि समद्रगुप्त के बाद जो नंबर है वो रामगुप्त का आता है और उसके बाद वो married करता है to the wife of रामगुप्त धुर्वा देवी अब बात करते हैं territorial expansion की the pick of territorial expansion of गुप्ता इंपायर reached its height during the region of चंद्रगुप्त to the son of समद्रगुप्त की जो एकदम कह सकते है कि पिक कह सकते है कि गुप्ता इंपायर का पूरे एडिया में spread कर गया था the most important military achievement of चंद्रगुप्त वाज वार अगेंस्ट साका छत्रफ वेस्टरन इंडिया यही साका के साथ वो साका को defeat करता है और रामगुप्त की वाइफ जो जिसे रामगुप्त ने surrender कर दिया था साका इनिमी को उसे रामगुप्त को साका को defeat करने के वाद रामगुप्त को dethrone करके उसकी वाइफ धुर्वा देवी से चंद्रगुप्त टू जो है वह marriage करते हैं after that the ex-prights of a king called चंद्रा are glorified in an iron pillar inscription fixed near कुतुब मिनार और इनके बारे में आपको बहुत सारी जानकारी चंद्रगुप्त टू के बारे में कुतुब मिनार के नियर iron pillar है वहाँ पर आपको यह जानकारी इनके बारे में बहुत सारी जानकारी मिलती है कि दचंद्रा आप महरावली iron pillar inscription has been identified with चंद्रगुप्त टू और जो महरावली का iron pillar inscription है वह भी विजीट किये थे दिवनाथी गुपता इंपायर में दिवन दे टाइम ओफ चंद्रगुप्त टू तक कोट ऑफ चंद्रगुप्त टू वाज अड़न वाई चंद्रगुप्त टू के टाइम में यह नवराज जो थे वह गुपता इंपायर में काफी फेमस हुए अब यह कौन-कौन से थे नवरतनाज आप देख सकते हैं यह तो पहले समराठ खुद हैं विक्रम जिसे चंद्रगुप्त टू के नाम से भी जाना जाता है यह जो नव नवरतनाज थे उसमें है धनवंतरी खपनक अमर सिंग संकु बैतालभट घटपरक कालिदास बड़ा मिहीर और बरूची यह नवरतनाज थे जो की चंद्रगुप्त टू के कोट में थे और यह बहुत स्कॉलर्स हुआ करते थे जो कि इनका हेल्प किया करते थे जैसे है की एक्सपेंशन था द्यूरिंग चंद्रगुप्त टू के टाइम में वह इस एक्सपेंशन जो उनको यह काफी हद तक मेंटेन करके रखते हैं कुमार गुप्त जब यह किंग बनते हैं तो जो इंपायर का जो कह सकते हैं कि जो मोराल डाउन हो गया था जो फॉर्टू से डिकलाइन कर गया था यह गुपता इंपायर के फॉर्चुन को फिर से रिभाइब करते हैं He is generally considered the last of the great गुपता इंप्रेरर्स और ये जितने भी गुपता इंप्रेरर्स है उसमें सबसे अगर लास्ट ग्रेटेस्ट इंप्रेरर किसी कहा जाता है गुपता इंपायर का तो सकंद गुपत को ही कहा जाता है अब बात करते हैं पॉलेटिक्स और अड्मिनिस्टेशन की ये आखिर गुपता इंपायर इतना बड़ा जो जो ग्राफिकल जोन था उसे कैसे मेंटेन करके रख रहा था जो लार्ज किंडम्स होते थे वो डिवाइडेड होते थे इंटु ए स्मॉलर प्रदेशा ये जो लार को रख दिया जाता था कि यह वहां के अड्मिस्टेशन को संभाल सके किंग मेंटेंड डिसिप्लीन एंड ट्रांस्पेरेंसी इन बुर्यक्रेटिक प्रोसेस क्रिमिनल वाज मिल्ड कैपिटल पनिसिवेंट वाज अन्हियर और जुडिशियल टॉर्चर वाज नॉट प्रै प्रैक्टिस नहीं होता था साथ ही साथ जो थेप्ट का बात करते हैं चोरी का बात करते हैं वह काफी यहां पे आपको रेयर देखने को इस गुपता इंपायर में मिल रहा था अब बात करते हैं हम सोचियो एकॉनिक कंडिशन का पीपल लेट सिंपल लाइफ कॉमडिटी बैर एफड़ेवल और अल अरांड प्रोस्पेरिटी इंसिर दियर रिक्वार्मेंट वेर मेंट इजली लोग जो थे इस टाइम में गुपता इंपायर के टाइम में काफी साधा जीवन जीते थे जो भी बस्तुवे सस्ती थी और सम्रिद्धी के लिए यहां जो सुनिश्चित किया जाता था कि जो भी उनकी आबसकता है कि बस्तुवे हैं उन्हें टाइम पे मिल सके एफड़ेवल प्राइसेस में मिल सके गोल्ड और सिल्वर कोईंस वेर इसू इन ग्र एक्सपोर्ट होता था जो था वो काफी इंप्रूब किया था जैसे आइबरी जो एलिफैन टस्क होता है टाट्वाइज सेल एटी सी फ्रॉम अफरिका इंड सम् मेडिकल प्लांट्स फ्रॉम चाइना एंड फार इस्ट वियर हाई ओन लिस्ट ऑफ इंपोर्स यह सब काफी हाई क्वांटिटी में इंपोर्ट किया जाता था गुपता इंपायर के टाइम में फूड ग्रेन स्पाइसे साल्ट जेम्स अंड गोल्ड बिलियंड प्राइमरी कमोडिटी जो इनलैंड ट्रेड में हम बात करें फूड है फूड ग्रेन था स्पाइसे साल था जेम्स था यह सब इनलैंड ट्रेड में एक्टिविटी में इंप्लाई होते थे आफ्टर देट रिलीजन की बात करते हैं जो भी गुप्ता इंपायर थे गुप्ता इंपायर में देवेर्ड़ डेवोटी ऑफ बैसनवा हिंदू जू वर्शिप सुप्रीम क्रेटर एज बिसुनु के डिवोटी थे लेकिन ऐसा नहीं था कि वह दूसरे जो भी रिलीजन थे उसके अगेंस्ट में थे बुद्धिस्ट मॉनाष्ट्री जीवे रिशिव डिब्रल डोनेशन और गुप्ता इंपायर के टाइम में जो बुद्धिस्ट मॉनाष्ट्री थे उन्हें भी काफी ज्यादा डोनेशन दि किया गया था जैनीजम फ्लारिस्ट नोर्दन बेंगाल गोड़कपूर उद्यगिरी और गुजरात अब जैसा कि हम देख रहे हैं कि किंग भी बैसनावा बैसनीजम को फॉलो करते थे लेकिन इसके टाइम पिरेड में जो लिब्रलिजम था रिलीजन के अगर रिलीजन की म और एजुकेशन की हम बात करते हैं जैसा कि हम जस्ट देख रहे थे कि चंदरगुप्त टू के टाइम में जो नवरातनाज रहते हैं वह काफी ज्यादा कंट्रिब्यूट करते हैं इन फिल्ड ऑफ लिट्रेचर साइंस एंड एजुकेशन क्योंकि वह स्कॉलर्स लोग रह सकुंतलम, मालवाक, अगनी मित्र, रगुबंसम, एंड कुमार संभवं यह सब जो ग्रेटर इपिक्स हैं, पोईट्स हैं, कलिदास वही नवरातनाज में से एक स्कॉलर्स रहते हैं जिनके दोरा यह सब लिखा जाता है अभी ज्यान सकुंतलम, मालवाक, अगनी मित्र, फ्लॉरिलेट इस कंपोजड अलहाबाद प्रसस्ती की बात करते हैं और दाट इज कंपोजड वाई हरी सेन, सुद्रक रोट मिर्च कटिका, विसाखादत क्रियेटेड मुद्रा राक्षस, एंड विश्नु सर्मा पेंड पंच तंत्र, तो यह सब जितने भी स्कॉलर्स हैं वह अलग अलग बहुत सारे क्रियेशन के लिखते हैं, जैसे सुद्रक मिर्च कटिका लिखते हैं, विसाखादत जो है, वो मुद्रा राक्षस लिखते हैं, विश्नु सर्मा पंच तंत्र के बारे में लिखते हैं, तो यह सारे, अब इसी मुद्रा राक्षस जो लिखा हु सब्सक्राइब करते हैं और सब्सक्राइब करते हैं इस लिए उनका एक बहुत बड़ा क्रियेशन है ब्रियत समिता जीनियस मैथेमेटिशन एंड एस्ट्रोनॉमर आर्यवर्ट फूरोट सुर्य सिधान्ता विच कवर्ड तेवरल आस्पेक्ट ऑफ जियोमेट्री टिग्नोम सुर्य सिधान्त लिखते हैं जिसमें काफी ज्यादा आपको मैथेमेटिक्स के रूस देखने को मिलेंगे एस्ट्रोमी से रिलेटेड आपको रूस देखने को मिलते हैं संकु डिवोटेड इंसल्ट क्रेटिंग टेक्स्ट वाउट जियोग्रफी और अगें संकु भी जो काफी जाते कंट्रिबूशन करते हैं इन दा फिल्ड अफ मेडिसीन ग्रेट मेडिकल ट्राइओ एंसेंट इंडिया पागवता चरक एंड सुसुरुता बिलॉंग टू इस पिडियाट की मेडिसीन के चेत्र में भी जो सुसुरुत समीता है इसी पिडियाट के दौरा लिख महाभारत है या फिर रमायन है इसी पिडियट के दौराण इसे महाभारत नाम से भी जाना जाने लगा नालंदा इनवर्सिटी का फांडेशन हुआ अबाइदा कुमार गुप्त विकेम दा मोस्ट सेलीबरेटेड बुधिस्ट एजूकेशन सेंटर इन नॉर्थ इंडिया और इसी दौरान नालंदा इंवर्सिटी जो आपके बिहार में है अभी बहुत फैमस है वो कुमार गुप्त के द्वारा फांडेशन उसका किया गया था को Даже 1 आर् symb bater करकेशन करें तो गुपता प्रियार्ड को गॉल्डेन एरा उफ आर्प इंड इंडिया में यह आम्रट्च के चतर में काफी ज़्यादा इन्विश्ञी सब्विश्यांपल आपकोड़कुर Zeitum पाउंड किया जाता है आपको अजंता केपस में सारनाथ में मतुरा में अनुराधापूर एंस सिग्रिया में यह सब जगों पे आपको बहुत ज्यादा गुपता इंपायर से रिलेटेड जो है इविडियंस देखने को मिल सकते हैं बेसिक टीनेट्स ओप सास्त्र जो की ट्र इन क्लिडिन इंद टाउन प्लानिग और इसको हर जगा फॉस्टानिग की आज़ाता है इसके मुल्च सिधान्तों को फॉलौ किया जाता है अगर टाउन प्लैनिंग कैसे करना है तो इस गर्ण्थ से वास्त्रह से को फॉल। किया जाता है इश्टोन तोन गोल्दन इंट्रिकेटली डिजाइंड गोल्ड कोईंस ज्वेली मेटल स्क्रप्चर स्पिक भॉलूम इवाउट स्किल्स ऑफ मेटल स्मिथ अप इस दौरान देख सकते हैं कि जितने भी पत्थर से पत्थर का अकार से को सेप करके जो सुनेरी सिधिया बनाई जाती थी यह लोहे के जो जो भी उस मेटल पर वर्क करने वाले थे वो काफी ज्यादा स्किल्ड हुआ करते थे अब और बात कर सकते जैसे काड़ आईवरी जो अलिफैंट टस्क में होता था नक्सिदार जो हांती का दांत होता था लकडी और लाक का जो काम होता था ब्रोकेड और कढ़ाई वाले ब इस्टूमेंट सेवेंट सेवेंट टाइपस अफ usa एन इंक्लूडिक बीन ले जिसमें सम्मदर गुप्त का जो क्वाइन है उस पे गोगल्ल डिया सीलवर का उससे सम्मद्रगुपत रहे सेवेन बाज युज्य को फ्यूभिन लोन के जदे हुए फुलूट का जूँज ए यह सब गुपता इंपायर के एक इंपोर्टेंट फिचर्स माने जाते हैं आट ऑफ कास्टिंग मेटल इमेज रिज डिट्स क्लाइमेक्स दूरिं इस परियर्ड कि अगें जो जद्धातु का यूज करके जो चबी बनाया जाता था मुर्ती बनाया जाता था कास्टिंग किया जाता तो वह काफी ज़्यादा फ्लरिस किया था आट ऑप पैंटिंग रिज इस हाइट ऑप गलोडी ये पैंटिंग के अगर मामले के हम बात करते तो वह काफी ज़्यादा फ्लरिस किया था दिर्विं इस पिडियर्ड फ्रेस्को पैंटिंग नोटिस इन दा केपस अट बाग केपस और प्रोड्यूस अप गुपता इंपायर का ही अब कुछ पी वाई क्यू देख सकते हैं कि जो प्रीवियस येर में कोशन पूछे गया है गुपता इंपायर से और विप्यसी फ्रिक्वेंटली इस गुपता डाइनस्टी से रिलेटेड कुछ कोशन पूछते रहते हैं हर साल और एक्जामपल हम बात करते हैं फैमास चाइनीज पिलेगरिजम फायान बिजिटेड इंडिया दियू इंडिया वह इंडिया में गुपता इंपायर के किस किंग के टाइम जैसा कि मैंने अभी जस्ट कवर किया है गुपता डाइनस्टी के बारे में अगर वीपेसी इससे कोशन पूछती है तो आपका कोशन इसली इससे अटेंप्ट हो जाएगा तो आई होप आपको यह सेशन अच्छा लगा होगा आप हमें कमेंट में जरूर बताए कि हमारा य करें कैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सो दैट सौल पर टुडे मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू